नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम हिमाचल प्रदेश में हुई Hp tgt tet arts की जो परीक्षा थी उसको डिस्कस करने जा रहे हैं। और इससे पहले हमने इसमें देखिए अपना जो इकसठ से लेकर के 150 तक के जो क्वेश्चन थे उनको डिस्कस कर लिया है। तो अगर आपने अभी तक वो वाले वीडियो नहीं देखी है तो आप एक बार उसको भी देख लीजिए ताकि आपको सारी जो चीज़ें हैं, सारे जो प्रश्न हैं वो आपको वहाँ पर मिल जाएं। तो इस वाले सेक्शन में हम इकतीस से लेकर के साठ तक के जो क्वेश्चन हैं उनको डिस्कस करेंगे, जो आपका इंग्लिश पोर्शन रहेगा उसको हम देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर हमसे इसमें कुछ एक गलती रह जाए तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर हमसे वो चीज़ भी कह सकते हैं, क्योंकि ये हमारे अपने निजी प्रयास हैं, तो कुछ एक चीज़ें ऊपर नीचे इसमें हो सकती हैं। तो यहाँ पर इकतीस से लेकर के अठतीस तक देखिए क्या कह रहा है कि और जो अप्रोप्रिएट प्रपोजिशन है वो आपने देखने हैं। तो देखिए इसका जो सही आंसर यहाँ पर worry is eating his heart, तो यहाँ पर विकल्प नंबर जो डी है वो सही उत्तर इसका होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है देखिए thirty two, my son goes to office nine thirty by bus, तो यहाँ पर बाय होगा, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए choose the correct modal from the given options, had I been in the class I would have learn the lesson, तो विकल्प नंबर ए थर्टी थ्री का होगा ए सही आंसर। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए thirty four, which of the following pair is correct, तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए थर्टी फोर का वो होगा आपका विकल्प number A, he is too gentle that he will not he will not cheat you. Next question है देखिए थर्टी फिफ्थ यहाँ पर लिखा है scarcely had he seen his boss, तो इस वाक्य को कंप्लीट करना था। तो यहाँ पर देखिए थर्टी फिफ्थ का जो सही आंसर होगा विकल्प number C, then he ran away. Next question है देखिए Khushwant Singh the portrait of a lady is an, तो ये है एन एपिक, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए thirty seventh, the past participle of breed is, तो इसका हो जाएगा आपका B R E A D, सैंतीसवें का होगा विकल्प नंबर बी। अठतीसवां प्रश्न है देखिए she loves singing, singing here is used as verb, तो विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ये तो हो गए थर्टी एट तक प्रश्न। थर्टी नाइन्थ और फोर्टियथ जो क्वेश्चन है देखिए choose the synonym and nearness in meaning, तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए ऑडेसिटी रखा गया है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए थर्टी नाइन का होगा विकल्प नंबर बी फियरफुलनेस। अगला प्रश्न है देखिए कॉन्ग्रुअस, तो इसका जो सिनोनिम होगा या इसके नज़दीकी जो शब्द होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर बी स्ट्रेट फॉरवर्ड, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए यहाँ पर, तो ये कह रहा है कि इकतालीस से लेकर के पैंतालीस तक जो है choose the antonym of the given words, तो ड्विंडल है देखिए इसका अर्थ होगा आपका ग्रो, इसका जो उल्टा होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए सेशिएट, सेशिएट का मतलब है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर 42 का जो हो जाएगा देखिए विकल्प नंबर डी डिससेटिस्फाई। अगला प्रश्न है देखिए award for one of one voice is, तो ये है आपका 43 का देखिए विकल्प नंबर बी हो जाएगा यूनानिमस, ठीक है।
नेक्स्ट है देखिए लव फॉर मैनकाइंड इज़, तो 44 का जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी इसका एग्जैक्ट उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है देखिए फोर्टी फिफ्थ, यहाँ पर the teacher his students when the principal enter the classroom, तो यहाँ पर हो जाएगा इसका सही उत्तर विकल्प नंबर एक वॉज टीचिंग। अगला प्रश्न है छियालीसवां से अड़तालीसवें तक, यहाँ पर ईडियम और फ्रेजेस, तो ये आपने देखने थे। When he saw her he bit his lips, तो इसमें देखिए ही बिट हिज लिप्स, इसका क्या आंसर होगा विकल्प नंबर सी बिकेम एंग्री, सही आंसर क्या होगा विकल्प नंबर सी। अगला प्रश्न है देखिए even the opposition had a dig at the government, तो यहाँ पर होगा विकल्प नंबर ए क्रिटिसाइज्ड। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं इसके बाद यहाँ पर फोर्टी एट्थ जो क्वेश्चन है देखिए, after he won the election he rivals were in the doldrums, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए 48 का विकल्प नंबर बी हो जाएगा इन लो स्पिरिट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए उनचासवां और पचासवां, arrange the following parts of sentences in a way to make complete the meaningful sentences, तो यहाँ पर इसको आप देख लीजिए, खुद से पढ़ लेना आपको इसको, लॉन्ग लॉन्ग टाइम अगो। तो 49 का जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर ए, इसका सही उत्तर होगा पी एस क्यू आर, इस रेंज में आपने ये करने हैं। अगला प्रश्न है देखिए when I reached my office, तो इसमें आपका जो सही उत्तर होगा देखिए 50 का वो हो जाएगा आपका विकल्प नंबर इसमें बी सही उत्तर होगा क्यू एस आर पी, तो आप इसको देख लेना एक बार। अगला प्रश्न है देखिए इक्यावन और बावन, चूज द करेक्ट ऑप्शंस, तो यहाँ पर एज कूल एज मतलब सिमिलर जैसे आपने इसके देखने हैं एज कूल एज, तो यहाँ पर इक्यावन का हो जाएगा बिल्कुल बी आंसर सही आंसर होगा कि पानी के आइस की तरह बर्फ की तरह ठंडा, ठीक है। आगे है देखिए एज ब्रिटल एज, तो ये हो जाएगा आपका 52 का देखिए क्या होगा विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फिफ्टी थर्ड जो क्वेश्चन है देखिए थर्ड टू फिफ्टी फाइव, ये कह रहे हैं कि choose the proper verb that agrees with the subject, तो यहाँ पर none of the girls applied for the job, तो 53 का जो सही आंसर होगा विकल्प नंबर होगा A, have, none of the girls have applied for the job. Next है it is you who my career, तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए 54 का वो होगा विकल्प नंबर डी इज स्पॉइलिंग। अगला प्रश्न है देखिए each boy and each girl, तो यहाँ पर 55 का हो जाएगा D, each boy and each girl is going to take part in the play. Next प्रश्न है देखिए छप्पन टू साठ, ये कह रहे हैं choose the correct passive voice from the given four options, तो इसके मैं सीधे आपको ऑप्शंस बता देता हूं कि डिड द किंग नॉट, तो इसको आप देख लेना खुद से। फिफ्टी सिक्स का जो सही आंसर होगा विकल्प number D, were he his enemies not slain by the king, तो ये है। सतावनवें का जो उत्तर है देखिए the bridge is building fast, तो इसमें जो आपका 57 का जो उत्तर होगा विकल्प नंबर सी इसका राइट आंसर होगा fast is being built the bridge. ठीक है, 58 का देखिए, the children love to watch movies, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका 50 जो आपका एट्थ क्वेश्चन है देखिए, इसका होगा विकल्प number B, movies are watched with the love by with love by children. तो अगला प्रश्न है देखिए fifty ninth, who humiliated you in the party. तो देखिए दोस्तों, इसका एग्जैक्ट जो उत्तर अभी मालूम नहीं है तो मैं आपको ये नहीं बताऊंगा क्योंकि हो सकता है वो गलत हो जाए, तो इसलिए इसका उत्तर अगर आपको मालूम है तो आप वो हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। आज का जो आखिरी प्रश्न है देखिए english section का, वो देख लेते हैं। His behaviour has really amazed us, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा देखिए वो हो जाएगा आपका विकल्प number B, we have been really amazed with his behaviour. तो ये थे दोस्तों 30 से लेकर के 60 तक के जो प्रश्न। इन प्रश्नों में अगर मुझसे कुछ एक गलती हो गई हो तो आप वो भी हमें कमेंट सेक्शन जा, में जाकर बता सकते हैं ताकि हर एक विद्यार्थी तक सही तरीके से जानकारी पहुंच सके। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के बीच में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।